अब स्वामी जी यहाँ से शिकागो एरिया से जाएंगे न्यूयॉर्क एरिया में। उसके पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना का हम यहाँ पर चिंतन करेंगे। जैसा कि हमने पहले एक बार बताया था कि उसी समय स्वामी विवेकानंद जब शिकागो में थे तो madam Calve, famous opera singer, किस प्रकार से आत्महत्या के लिए चार बार गई तालाब के पास और किसी भी प्रकार से वो बच गई, और बाद में किस प्रकार से स्वामी विवेकानंद जी ने उनको मन की शांति दी, ये सब बातें हमने कही है, जिसका उल्लेख उसने अपनी खुद की कहानी में, उसकी खुद की आत्मकथा में कही है। उसी के माध्यम से हमको दूसरी एक कहानी मिलती है, एक घटना जो कि उन्होंने मैडम कालवे ने अपनी फ्रेंड को कही और वो फ्रेंड ने फिर बाद में मेरी लुई बर्क, सिस्टर गार्गी, जिन्होंने सिक्स वॉल्यूम लिखे हैं Swami Vivekananda West New Discoveries, उनको कही और उन्होंने अपनी एक किताब में लिखा है। तो ये घटना कुछ प्रकार है कि जॉन डी रॉकफेलर उस समय America के धनाढ्य, सबसे धनाढ्य व्यक्ति थे और शायद he was the richest person by that time of the world. और छोटे से मैं संक्षेप में कहें तो उनकी कहानी इस प्रकार की है कि अठारह सौ उनचालीस में उनका जन्म हुआ और बचपन में वे गरीब थे, परंतु अपने परिश्रम के बल पर धीरे-धीरे अपने उन्होंने अपना बिजनेस बढ़ाया। तैंतालीस साल की उम्र तक में तो वे स्टैंडर्ड ऑयल कंपनी के मालिक बन गए, सारी ऑयल इंडस्ट्री के मान लो बादशाह हो गए और अत्यंत धनाढ्य हो गए। लगभग सारे विश्व की, विश्व के सबसे बड़े धनाढ्य व्यक्ति हो गए। परंतु आश्चर्य की बात, जितना जितना धन आता गया, और यही इसी का नाम माया है कि जितना जितना धन आता गया उतना उतना और वो लालची होते गए। कितने लालची थे कि छोटी छोटी बात पर यदि कोई एक आध डॉलर भी खर्चा करता था तो उसे पर गुस्सा हो जाते थे। उसके फैमिली मेंबर्स को उसको प्यार नहीं करते थे, उसका सगा भाई उसके पास नहीं जाता था। उसकी इस कंजूसाई के कारण और इस प्रकार की उसकी जो एटीट्यूड था, पैसे के पीछे पागल, डॉलर के पीछे पागल, घर वाले भी उसके विरुद्ध में, भाई भी विरुद्ध में, एम्प्लॉयज़ उससे डरते थे, वो भी एम्प्लॉय से डरता था कि कहीं मेरे नौकर चाकर मेरा सीक्रेट मेरे कॉम्पिटिटर को न दे। और कॉम्पिटिटर्स तो इतने अधिक कॉम्पिटिटर्स को इस प्रकार से उसने उसके साथ बिहेव किया था कि कई जगह उनके कॉम्पिटिटर्स का तो उनका जीवन ही उसने बर्बाद कर डाला। और उसके ये तैंतालीस साल की उम्र से उसने जो और भी एमास करना किया, वेल्थ एमास करना शुरू किया, ऐसा करते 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 और भी अधिक बढ़ता गया धन के, धन की दौलत बढ़ती, धन बढ़ता ही गया, दौलत बढ़ती गई, और जैसे जैसे बढ़ती गई वैसे वो उसका लोभ बढ़ता गया। इतना कंजूसाई उसकी बढ़ गई, बढ़ती गई। एक ही उसका उदाहरण कि एक बार चालीस हज़ार डॉलर का एक कार्गो वो आ रहा था, सब लोगों ने कहा इतना मूल्यवान है, उसका आप इंश्योरेंस कराइए, कितना रुपया लग-, कितना लगेगा? बोले डेढ़ सौ डॉलर। डेढ़ सौ डॉलर नहीं, नहीं दिया उसने। और शाम को न्यूज़ आए कि बहुत बड़ा तूफान आया समुद्र में, और चिंता में पड़ गया, पूरी रात सो नहीं सका है, पूरी रात चिंता कर रहा है, अरे अरे डेढ़ सौ डॉलर में का कारण मेरा पूरा चालीस हज़ार डॉलर का कार्गो चला गया। दूसरे दिन सुबह जैसा ही ऑफिस खुला, पहले बोले जल्दी से पहले डेढ़ सौ डॉलर का इंश्योरेंस कराओ। वो डेढ़ सौ डॉलर का इंश्योरेंस कराया, उसने इंश्योरेंस कराया कि तुरंत खबर आया कि कार्गो सेफ पहुंच गया है। फिर सिर पीटा, अरे डेढ़ सौ डॉलर गया, डेढ़ सौ डॉलर गया। उसके लिए एक हफ्ता नींद नहीं आई। जिसकी की इनकम उस समय फाइव हंड्रेड थाउजेंड डॉलर थी, वैसा आदमी डेढ़ सौ डॉलर के लिए सात दिन नींद सो नहीं सक रहा है, तो कैसा कंजूस होगा और कैसा लोभी होगा, डॉलर के पीछे कैसा पागल होगा। और उसके, उसके एफिजी, उसके पुतले जलाए जाते थे कॉम्पिटिटर के द्वारा, इतना बदनाम हो गया था। और दान देता था तो बोलते अरे ये खून का, किसी का खून का पैसे से दान दे रहा है, ऐसी उसकी बदनामी हो गई थी। ऐसा रॉकफेलर 53 इयर्स तक में ऐसी हालत हो गई, तिरपन साल की उम्र तक में पूरा बाल्ड हो गया, एक भी बाल नहीं सिर पे, और दुबला पतला हो गया। कितनी प्रकार की बीमारियां आ गई, रात भर नींद नहीं आती थी, सोता नहीं था, ऐसी हालत उसकी हो गई थी। उस समय उसके किसी पार्टनर ने कहा कि मेरे यहाँ पर स्वामी विवेकानंद नाम के, स्वामी विवेकानंद एक महान योगी आए हैं भारत के, तो it will be better if you can go to him and maybe you will get peace of mind. Rockefeller इतना गुस्से में आ गया, what I to go to a beggar, no I will not go. बोले क्या मैं एक भिखारी पास जाकर के सलाह लेने जाऊं? नहीं जाऊंगा, और नहीं गया।
हम लोग तो भिखारी हैं, <laughs> दान पे लेते हैं सब संन्यासी लोग। नहीं गया। स्वामी विवेकानंद तो संन्यासी थे, वो तो कोई मिलियनर नहीं थे जो उसके पास जाता, उस, उसके इक्वल्स के साथ बात करने में भी उसको शर्म आती थी, कॉम्पिटिटर तो यहाँ तो स्वामी विवेकानंद तो फकीर आदमी कैसे जाएगा। पर अचानक क्या जक उसको चढ़ी, एक दिन अचानक गया जहाँ पर स्वामी जी रहते थे, वहाँ पर गया, बेल दबाई, बटलर ने दरवाज़ा खोला और भीतर घुस गया। तो बटलर ने उनको बोला ड्राइंग रूम में बैठने को, पर वो तो इतना रेस्टलेस था, वो बिना किसी के कहे चला गया पास के कमरे में, स्टडी रूम में, अध्ययन कक्ष में। स्वामी विवेकानंद उस समय अध्ययन कक्ष में थे, तो वहाँ चला गया बिना बताए। अब जैसा कि हम लोग जानते हैं, स्वामी विवेकानंद तो इतने, उनकी एकाग्रता इतनी अद्भुत थी, जो काम करते थे वन एट ए टाइम, तो इतने डूबे हुए थे कि उनको पता ही नहीं पड़ा कि कब रॉकफेलर आया। तो रॉकफेलर कुछ समय तो खड़ा रहा और फिर उसने टेबल पर दस्तक दिए। तब स्वामी जी ने अपना चेहरा ऊँचा किया। रॉकफेलर ने कहा, I am Rockefeller. Swami ji ने कहा, what do you want, क्या चाहते हो? रॉकफेलर को बड़ा गुस्सा आया, अरे रॉकफेलर के नाम से America का प्रेसिडेंट खड़ा हो जाएगा और ये भिखारी बैठा है अपनी कुर्सी पे, बोल रहा है कि what do you want. बहुत गुस्से में आके बोला, I don't want anything. फिर स्वामी जी कहते, why have you come. अब उसका उसके उत्तर पर नहीं था, वो तो बिना बुलाया था, बिना निमंत्रण के। फिर स्वामी जी ने कहा, my dear Rockefeller, I know why you have come. You come here because you do not have peace of mind. तुम, मैं जानता हूँ तुम क्यों आए हो। तुम इसलिए आए हो क्योंकि तुम्हारे मन में शांति नहीं है। और फिर स्वामी जी ने रॉकफेलर के जीवन की कई बातों को कहा जो रॉकफेलर के सिवा कोई नहीं जानता था, उसके पार्टनर्स भी नहीं जानते थे, उसकी वाइफ भी नहीं जानती थी। ऐसी सब बातें उन्होंने कहना शुरू कर दिया और रॉकफेलर एक्साइटेड हो गया। Who has told all these things to you? How do you come to know? Swami ji ने मुस्कुराते हुए, do you think it is necessary? I can see through a mind as I can see through a glass almirah. मैं तुम्हारे मन की बात उसी प्रकार से जान सकता हूँ जिस प्रकार से कांच की अलमारी के भीतर की बातें दिखती हैं। तब नर्वस हो गया, अरे इसको मेरे सब ट्रेड सीक्रेट पता हो गया। फिर स्वामी जी का, my dear Rockefeller, I will give you piece of advice. Remember, you are not the owner of your wealth.
The wealth has been given to you by God as a trust. You are only a custodian of your wealth. Utilize this money for removing the sufferings of millions of people. Immediately you'll get peace of mind. And there is no other way by which you can get peace of mind. Rockefeller को कहा स्वामी जी ने कि याद रखना, ये जितनी धन दौलत तुम्हारे पास है ये तुम्हारी संपत्ति नहीं है, ये भगवान की दी हुई संपत्ति है। It is only a trust. यह तो तुमको रखने के लिए दी गई है, इसका सदुपयोग तुम करोगे दूसरे को दुख, दूसरों के दुख दूर करने को, तो तुमके, तुमको शांति मिलेगी। और जब तक ऐसा नहीं करोगे तुमको शांति नहीं मिलेगी। और जीवन का उद्देश्य सुख और शांति प्राप्त करना है, धन दौलत कमाना नहीं है। ये भी स्वामी जी ने बताया। और रॉकफेलर तो इतना गुस्से में आ गया, पैर पछाड़ता हुआ इसी समय फिर से निकल गया बाहर, जैसा आया था ऐसे निकल गया। पर एक हफ्ता बाद फिर से वापस आया उसी प्रकार से, फिर कॉल बेल दबाई, फिर बटलर ने दरवाज़ा खोला और एकदम किसी को बताए बिना भीतर घुस गया। तो स्वामी जी स्टडी रूम में थे, तो वहाँ फिर से घुस गया बिना बताए। और स्वामी जी तो एकदम निमग्न थे पढ़ाई में। फिर से टेबल पर उसने नॉक किया, स्वामी जी ने देखा, तब रॉकफेलर ने उनके टेबल पर एक कागज़ रख दिया जिसमें एक बहुत बड़े, एक पब्लिक इंस्टीट्यूशन के लिए एक बहुत बड़े दान की घोषणा, डिक्लेरेशन उसने किया था। ये पत्र उसको ये पत्र रखा। स्वामी ने जब पत्र पढ़ा, रॉकफेलर का, now you must thank me, I have followed your advice. आपको धन्यवाद देना चाहिए, मैंने तुम्हारा सलाह को मान लिया। तो स्वामी जी ने कहा, well it is for you to thank me. <laughs> Swami ji का धन्यवाद तो तुम्हें मुझे देना चाहिए। क्यों? ये जो धन दौलत वो देगा, उससे जो उसको मन में शांति मिलेगी वो क्या मार्केट में मिल सकती है? तो इसीलिए स्वामी जी ने कहा धन्यवाद तो तुम्हें मुझे देना चाहिए कि मैंने तुमको शांति का रास्ता बताया। मन की शांति रुपये से नहीं मिलती है, मिलती होती तो इतने सारे करोड़पति लोग सुसाइड थोड़ी करते, तुरंत जा कर के शांति का पैकेट खरीद के ले आते मेडिकल स्टोर में से। नहीं मिलता शांति का पैकेट, पैसे के द्वारा नहीं मिलता है। और इसीलिए स्वामी जी ने कहा सुख और शांति ये आवश्यक है जीवन के लिए। और ये Trusteeship Management का सिद्धांत स्वामी जी ने उसको बताया। और ये बाद में पूरा जीवन परिवर्तन हो गया रॉकफेलर का। आप ये सोचिए, तिरपन साल की उम्र में जो लगभग मरने जैसा ऐसा हो गया था, डॉक्टर ने कहा था तो आपको जल्दी से बिजनेस में से रिटायर होना पड़ेगा और आपके बचने की कोई अभी आशा नहीं रही है। कितने प्रकार के रोग लग गए हैं, नींद रात को तो नींद होती नहीं है, इंसोमनिया के सिवा भी पेट में अल्सर, इधर उधर बहुत सारे रोग आपको लागू हो गए। और ये सब कुछ हुआ है मन की चिंता, चिंता चिंता चिंता, और कॉम्पिटिटर को उसको कैसे गिराना, इसको कैसे गिराना, ये इस, इस डेढ़ सौ डॉलर के लॉस के लिए देखा ना, सात दिन नींद नहीं आई, तो ऐसे आदमी को जो ऐसा डॉलर के पीछे पागल है, जिसके लिए और उसको प्रेम कोई नहीं करता है, वो कौन प्रेम करेगा उसको? और बिना प्रेम के सच्चा प्रेम यदि नहीं मिले किसी मनुष्य को तो उसके लिए जीना संभव नहीं। और वही बात हुई। तो अब जब स्वामी जी ने यह रास्ता बताया, उसके बाद में उसने और भी चैरिटी करना शुरू किया। ऐसा नहीं कि पहले वो चैरिटी नहीं करता था, वो चैरिटी करता था, वो बहुत छोटा सा हिस्सा, और उसमें भी लोग ये करते थे, अरे अरे किसी के खून का पैसा वो अपना बड़ा दानवीर बन रहा है, अपना नाम यश के लिए कर रहा है। पर अब जो इसने कहा, अब, अब उसके बाद में जो उसने चैरिटी की वो बहुत ज़्यादा, और बहुत ज़्यादा केवल नहीं, पर उसकी स्पिरिट ही अलग थी। वो समझ गया कि जीवन का उद्देश्य क्या है। एक जीवन परिवर्तन हो गया। इतना परिवर्तन हुआ कि 98 ईयर तक वो जीवित रहा, हेल्थ एंड हार्टी, अंठानवे साल तक। जिसको डॉक्टर ने कहा था तिरपन साल पार नहीं करेगा, ऐसी अवस्था थी। यही तिरपनवें साल में स्वामी विवेकानंद के साथ मुलाकात होती है और उसके बाद में एक जीवन में अद्भुत परिवर्तन आता है और वो हेल्थ एंड हार्टी वो 1937 में अंठानवे साल की उम्र में उसका देहांत होता है। तो ये स्वामी विवेकानंद जी ने ऐसे कितने लोगों का जीवन परिवर्तन किया हमें नहीं मालूम। हजारों हजार लोगों को उन्होंने जो प्रवचन दिया वो प्रवचन हमारे पास अब भी है, परंतु उन प्रवचनों सुनने के बाद में कितने लोगों का परिवर्तन हुआ, कितने लोग बच गए हमें नहीं मालूम। कितने लोगों को प्राइवेट इंटरव्यू दिया इस प्रकार से, मैडम कालवे को बचाया, रॉकफेलर को बचाया, ऐसे कितने लोगों को बचाया ये हमको नहीं मालूम। तो कुछ कुछ केसेस आते हैं तब बता। ये जो स्वामी विवेकानंद पैगंबर द प्रोफेट अवतार श्री रामकृष्ण, अवतार वरिष्ठ श्री रामकृष्ण देव के साथ जो आए, उन्होंने America में जाकर के किस प्रकार से कितने लोगों को इस प्रकार से उद्धार किया है, ये कहानियाँ धीरे धीरे हमको पता पड़ती है। तब हमें पता पड़ता है कि किस प्रकार से स्वामी विवेकानंद ने कितना महान वह काम किया है।
अब मन में प्रश्न उठता है कि ये जो स्वामी जी ने, ये जो कागज़ उसने रखा था, वो कागज़ में क्या लिखा था? उसमें कागज़ में यही लिखा था, उसने अनाउंसमेंट किया था, एक बहुत बड़े, बहुत बड़ा डोनेशन उसने घोषणा की थी, बहुत बड़ा डोनेशन देगा। पर वो कौन सा था वो हमें पता नहीं है। अभी गैस हम लोग कर रहे हैं, गैस कर रहे हैं, दो प्रकार का गैस अभी चल रहा है लेटेस्ट रिसर्च के अनुसार। या तो एक ये हो सकता है कि वहाँ पर 31 अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 1893, सितंबर में 27 सितंबर शिकागो धर्मसभा पूरी होती है, उसके बाद का ही महीना है, वो एक ही महीने के भीतर में मानो डॉ उसके साथ रॉकफेलर साथ मुलाकात हुई होगी शिकागो में, ऐसा मानते हैं। और 31 अक्टूबर 1893 को एक पत्र मिला है यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में से, उनके आर्काइव्स में से, जिसमें रॉकफेलर ने हाफ ए मिलियन डॉलर का उन्होंने वचन दिया है कि मैं हाफ ए मिलियन डॉलर आपको और दूंगा। पहले भी उसने दिया था। 1890 में उसी शिकागो यूनिवर्सिटी को उन्होंने बचाया था। मैं जब गया 10 साल पहले वहाँ शिकागो में, तब वहाँ पर यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में गया तो मैंने खुद ने देखा है वहाँ पर रॉकफेलर का एक बस्ट है, वहाँ मूर्ति है उनकी रॉकफेलर की, और वहाँ लिखा भी है कि but for the donation from Rockefeller the university could not have been started. वो एक बार लगभग बंद होने की नौबत आई थी। उस समय रॉकफेलर ने डोनेशन एक बहुत बड़ा मेजर दिया था, but that was in 1890, Swami ji से मिलने के पहले। पर ये जो बता रहा हूँ ये हो सकता है उसके स्वामी जी ने जो लेट, स्वामी जी के टेबल पर जो लेटर रखा हो, it may be this letter of dated thirty first October 1893 written to the University of Chicago, it may be one. और सेकंड हो सकता है शिकागो हेराल्ड में सेकेंड अक्टूबर 1893 को एक न्यूज़ आइटम आई थी जिसमें लिखा था Rockefeller has just bought 500 acres of land near Tarrytown near New York at a cost of dollar seven thousand five seven hundred fifty thousand for founding an institution for public cause. ये न्यूज़ आइटम में ऐसा था कि 500 एकड़ ज़मीन जस्ट रॉकफेलर ने अभी अभी ली है और जिसमें कि वो न्यूयॉर्क के पास में है, टेरी टाउन के पास, सात सौ पचास हज़ार डॉलर के कॉस्ट थे, वो पाँच सौ डॉलर, पाँच सौ एकड़ ज़मीन ली है, जिसमें कि दूसरों कल्याण के लिए, कल्याणकारक योजना के लिए यह ज़मीन खरीदी गई है। ये दोनों में से हो सकता है कोई भी एक हो, परंतु ये तो हमारा गैस है, और भी कुछ हो सकता है। परंतु ये स्वामी विवेकानंद ने जैसे मैडम कालवे को जैसे उन्होंने बचाया था तो उसका वेरिफिकेशन, क्रॉस वेरिफिकेशन हमको मैडम कालवे की ऑटोबायोग्राफी में मिलता है कि वो खुद लिखती है कि इस प्रकार से स्वामी विवेकानंद से मैं नहीं मिलती तो मेरा जीवन बचना मुश्किल था, उन्होंने मुझे बचाया है। ये इसलिए हम लोग समझ सकते हैं। और तो ये दो सोर्सेस से जब एक बात, एक इंसिडेंट मिलता है तो एक बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक ज़्यादा हो जाता है। अभी हम लोगों को इसका क्रॉस वेरिफिकेशन नहीं मिल रहा है, क्योंकि जो रॉकफेलर की जो कहानी, जो उसकी बायोग्राफी है, उसमें स्वामी विवेकानंद का नाम नहीं है। ऐसा किस जिसने रिसर्च किया उन्होंने कहा कि स्वामी, पर उसमें ये बात है कि जो किताब लिखी है John D Rockefeller by Barney F Winkelman, Winkelman, Barney F Winkelman, इन्होंने किताब लिखी जॉन डी रॉकफेलर के ऊपर। उसमें पेज 213 में, 213 नंबर पेज पे वो लिखते हैं, देर इज मो, जिसमें कि रॉकफेलर ने ये कहा मरने के पहले, रॉकफेलर ने खुद ने कहा, इन्वर्टेड कॉमर्स में दिया है, there is more to life than the accumulation of money. Money is only a trust in one's hands. To use it improperly is a great sin. The best way to prepare for the end of life is to live for others. That is what I am trying to do. लिखे हैं कि जीवन में पैसे कमाने से भी बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं, केवल पैसा कमाना ही जीवन का उद्देश्य नहीं। एग्जैक्टली जो स्वामी विवेकानंद ने शब्द कितनी बार कहा है वही शब्द कह रहे हैं। फिर money is only a trust in one hand, यही बात स्वामी जी ने कहा था कि भाई ये पैसा तुम्हारा नहीं है, तुम तो रखवा ले हो, भगवान का दिया हुआ। To use it improperly is a great sin, और उसको बर्बाद करना या फिर उसका ठीक यूज नहीं, ठीक उपयोग नहीं करना, ये एक बहुत बड़ा पाप है। The best way to prepare for the end of life is to live for others, and that is what I am trying to do. और जीवन के मृत्यु को, मृत्यु आए, जीवन का अंत आने, आने को हो जाए, उस समय अपने आप को इस मृत्यु को स्वाग-, मृत्यु का स्वागत करने के लिए, तैयार करने के लिए बेस्ट बात यही है, दूसरों के लिए जियो। और that is what I am trying to do, और यही मैं करने को सोच रहा हूँ। अब समझ जाइए, स्वामी विवेकानंद ने जो बातें कही थी महाराजा मैसूर को पत्र में लिखा था, वही बातें उन्होंने रॉकफेलर को कही होगी, वही बात यहाँ पर रिपीट कर रहे हैं, सेंटेंस टू सेंटेंस। क्या कहा था स्वामी विवेकानंद ने?
जो पत्र में क्या लिखा था? My dear prince, this life is short, the vanities of this world are transient, in this short life they alone live who live for others, the rest are more dead than alive. महाराजा, यह जीवन क्षणभंगुर है, इस क्षणभंगुर जीवन में जो दूसरों के लिए जीता है वही सचमुच में जीता है, बाकी सब तो मुर्दे के बराबर है। और मानो इसी बात को यहाँ पर, ये स्वामी विवेकानंद की बात को यहाँ रॉकफेलर कह रहे हैं। इसलिए हमको लगता है, भले स्वामी विवेकानंद का नाम न दिया हो, पर ये स्वामी विवेकानंद के विचारों का ही रिफ्लेक्शन हमको यहाँ पर मिल रहा है। दूसरी बात, जब रॉकफेलर यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में गए थे, तब वहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स लोग उनके आसपास घिर कर घिर गए, उनको घेर घेर लिया और उन्होंने क्या कहा, John D Rockefeller, wonderful man is he, gives all his spare change to University of Chicago. बोले आपस में मैंने आनंद से रॉकफेलर के आसपास आ गए सब विद्यार्थी लोग, बोले वंडरफुल मैन है कौन, रॉकफेलर। भाई बिकॉज उसने अपना पैसा यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो को दिया है। तब रॉकफेलर ने क्या कहा, सुनिए, ऐसा लगता है स्वामी विवेकानंद का वाक्य, the good Lord gave me the money and how could I withhold it from Chicago. मैंने को भगवान ने पैसा दिया, मेरा थोड़ी था, भगवान ने मुझे पैसा दिया तो मैं शिकागो को नहीं देता तो क्या करता, तो तो शिकागो को देना ही था। तो कहने का मतलब कितना पैराडाइम शिफ्ट आया उसके जीवन में। जो आदमी डेढ़ सौ डॉलर <laughs> इंश्योरेंस के लिए रोता था, सात दिन तक सोया नहीं, यही इस प्रकार से बोल रहा है नहीं नहीं नहीं, जीवन का उद्देश्य है दूसरों के लिए जीना। कितना बड़ा शिफ्ट। और इसी कारण 53 साल में मरने के बदले 98 ईयर में मरता है हेल्दी होकर के, पूरे जीवन में हेल्दी रहता है। तो ये जो स्वामी विवेकानंद ने Trusteeship Management, आजकल बाद में महात्मा गांधी ने Trusteeship Management के सिद्धांत की बहुत चर्चा की, जम उन्होंने जमनालाल बजाज को भी ये बताया कि Trusteeship Management बहुत आवश्यक है आज के ज़माने में, ये महात्मा गांधी ने जो बात कही। पर उसके बहुत पहले स्वामी विवेकानंद जी ने कॉरपोरेट सेक्टर में Trusteeship Management की बात सबसे पहले ये जॉन डी रॉकफेलर को कही 1893 में। अभी जो कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात हम करते हैं, ये Trusteeship Management की ही एक बात है जिसमें कि डबल फायदा होता है। जो उनका जो इनकम है उसके कारण कितने लोगों का कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के कारण जो समाज में पिछड़े लोग हैं उनका कल्याण होता है, और जो देता है दान उसको मन में शांति मिलती है। सबसे बड़ी बात, जो मन की शांति करोड़ों डॉलर के द्वारा, करोड़ों रुपए के द्वारा मेडिकल स्टोर में नहीं मिल सकती, कहीं से नहीं मिल सकती, वो मन की शांति दूसरों को इस प्रकार सेवा करने से होती है। ऐसे डबल फायदे की बात है ये Trusteeship Management, जिसकी बात सबसे पहले कॉर्पोरेट सेक्टर में स्वामी विवेकानंद जी ने शिकागो में जॉन डी रॉकफेलर को दे करके, जॉन डी रॉकफेलर के माध्यम से कॉर्पोरेट वर्ल्ड को दी है। जो संदेश आज स्वामी विवेकानंद का ये Trusteeship Management का सिद्धांत आज बहुत महत्व का है। आज हम क्या देखते हैं, गैप बढ़ रही है, हैव एंड हैव नॉट्स की गैप बढ़ रही है। एक तरफ तो बिलियनर्स मिलियनर्स बढ़ते जा रहे हैं जो एफ्लुएंस के कारण बढ़ रहे हैं, और इधर कितने लोग गरीब गरीब ज़्यादा ज़्यादा गरीब होते जा रहे हैं जिनको खाने को नहीं मिल रहा है। ये बहुत बड़ी गैप बढ़ रही है between have and have nots. इसको ब्रीच करने का सुंदर गोल्डन उपाय, सुनहरा उपाय स्वामी विवेकानंद जी ने बताया Trusteeship Management, जिसकी बात उन्होंने जॉन डी रॉकफेलर को कही है। तो अभी कुछ लोग उसमें शंका करते घटना हुई कि नहीं, क्रॉस वेरिफिकेशन नहीं हुआ है, पर अभी हम लोग को जो इतना जो जिसको बोलते कि थोड़ा-थोड़ा जो आ, हम एजम्पशन एजम्पशन कर सकते हैं कि जो जो बातें हमको उनके बायोग्राफी से वगैरह से मिलती है, तो इससे हमको लगता है कि नहीं, ये घटना अवश्य हुई होगी। केवल एक ही बात है कि जिसमें कहा गया उस समय की लाइफ में कहा गया कि वो स्वामी जी के बात करने के बाद उन्होंने अपना पहला डोनेशन दिया, ये बात ठीक नहीं, क्योंकि अभी रिसर्च करके देखा गया कि स्वामी के स्वामी विवेकानंद के साथ जो मुलाकात हुई एटीन नाइन्टी थ्री या नाइन्टी फोर में शिकागो में, उसके पहले भी रॉकफेलर ने कुछ डोनेशन दिया था और यूनिवर्सिटी शिकागो बड़ा डोनेशन 1890 में दिया था। इसलिए एक ही बात का चेंज करना पड़ेगा, परंतु स्वामी विवेकानंद Trusteeship Management का जो सिद्धांत दिया रॉकफेलर को, वो आज बहुत ही महत्व का है। तो इसलिए हम लोग जितना भी हम उससे सीख लें तो बहुत अच्छा है। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।